सिंपल बर्दे केक बनाने के लिए मैंने यहां पर केक बेस ले लिया है जो की एकदम थंडा है इसको मैंने बराबर से तीन लेर्स में कट करके रेडी रखा हुआ है आपको मेरी चैनल में विथाउट अवन एगलेस केक की रेसिपी मिल जाएगी जिससे आप इस तरह का स्पंजी केक रेडी कर सकते हैं अब टन टेबल के ऊपर हम इस तरह डबल टेप को स्टिक कर देंगे और इसके ऊपर केक बोट को फिक्स कर देंगे अब धोड़ा से क्रीम इसके ऊपर लगा देंगे और केक का पहला लेयर इसके ऊपर स्प्रेट करेंगे इसके ऊपर सुगर शिर्फ सुगर सुरप की रेसिपी मेरे चैनल में है आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा देखे Κ्रीम का पहला लेयर स्प्रेट करेंगे प्रेशिपी मेरे चैनल में अप्लोड़ है अच्छे से लगाने के बाद इसके ऊपर आप छौकोछीप्स का भी इस्तमाल कर सकते हैं केक का सेगें लेयर में पर तूमाल का सुल्ट एक तुन ला शुछ लेजेंगे थर्ड लेयर रखेंगे थर्ड लेयर के ऊपर भी इस तरह सुगर से स्प्रेय करेंगे इसके ऊपर भी क्रीम लगाएंगे अब क्रीम को आपको चारो तरफ लगाना है तो यहां पर देख सकते हैं आप केक को मैंने अच्छे से कवर कर दिया है अब इसे हम 30 मिनट के फ्रीज में रख देंगे सेठ होने के लिए तीस मिनट के बाद अब इसे बाहर निकालेंगे अब हम स्टार नोजल यूज करते हुए प्लेन वीप क्रीम से केक को डेकोरेट करेंगे आप चाहे तो यहां पर पिंक या यलो कलर का भी इस्तमाल कर सकते हैं पहले हम स्टार बनाएंगे उसके ऊपर हम रोजट बनाएंगे तो यह आप देख सकते हैं मैंने सब्तर बना दिया है अब इसके ऊपर भी हम बनाएंगे थोड़ा से स्पेस हम एक साइड में खाली रखेंगे अब यहां पर मैंने लीफ नोजल यूज किया है और ग्रीन कलर को विप क्रिम में मिक्स कर दिया है अब इससे हम लीफ बनाएंगे तो यह देखिए मैंने उपर के साइड में बना दिया अब साइड भी बनाएंगे यह देखिए अब हम थोड़ा सा सिल्बर बॉल्स इसके उपर लगा देंगे आप चाहें तो यहां पर ग्लिटर स्प्रे का भी यूज कर सकते हैं यह देखिए इस तरह का केक टोपर आप इसके उपर सेट कर दे और खाली जहँंपे जिसका नाम लिखना चाहते है नाम लिख सकते हैं या फिर कोई मैसेज लिखना चाहते है तो लिख सकते हैं तो यह रैड़ी हो गया है as कुछ झाल झाल झाल